Hey guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में बात करेंगे हाईलाइटिंग टूल्स के बारे में, कौन कौन से होते हैं और किस तरह से हम उनको यूज़ कर सकते हैं अपनी ड्राइंग्स में, कहाँ पे कौन सा हाईलाइटिंग टूल हमने यूज़ करना है। क्योंकि मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है वैसे हर टूल पे कि कहाँ पे कौन सा यूज़ करना है, बट मुझे लगा एक वीडियो बनानी चाहिए पर्टिकुलर जिसमें आपको सारे यूज़ करके दिखाऊँ कौन सा कहाँ पे यूज़ करना है, ताकि आपका सारा डाउट क्लियर हो जाए। तो I hope आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा इस वीडियो में, हाईलाइटिंग टूल से रिलेटेड या फिर हाईलाइट से रिलेटेड। मैं कोशिश करूँगा आपका सारा डाउट क्लियर करने की, और बिगनर्स को कौन सा यूज़ करना चाहिए, कौन सा ज़रूरी हाईलाइटिंग टूल आपके पास होना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। तो let's see. So guys, सबसे पहले बात करते हैं highlights होता क्या है। जो भी हमारी ड्राइंग है या फिर कुछ भी आप स्केचेस पोर्ट्रेट ड्रॉ कर रहे हो, उसके ऊपर सामने से अगर लाइट पड़ रही है तो उसके ऊपर जो भी वाइट एरियाज होंगे जहाँ पे वो लाइट पड़ रही है तो वहाँ पे वाइट एरियाज ज़रूर होंगे और उनको हम बोलते हैं highlights. उनको ऑप्ट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिसको हम Erasers, Erasers का यूज़ करके या फिर डिफरेंट डिफरेंट टूल्स का यूज़ करके ऑप्ट करते हैं, उसी को highlights बोलते हैं।
सो गाइस, सबसे पहले है मेरे पास नॉर्मल इरेजर जो कि tombow मोनो का ही है। तो ये प्लास्टिक इरेजर है जो कि नॉर्मल आप यूज़ कर सकते हैं।
तो इसको हम यूज़ कर सकते हैं लार्ज एरियाज़ में हाईलाइटिंग करने के लिए या फिर इरेज करने के लिए। छोटे छोटे एरियाज़ में जैसे कि हेयर वगैरह में या फिर छोटे छोटे highlights करने हो स्किन के टेक्सचर में, वहाँ पे तो नहीं कर सकते, बट लार्ज एरियाज़ में अगर आप ड्रॉ करते हो तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल एरिया जो कि हर किसी के पास होता है।
नेक्स्ट है kneaded eraser, जिसको हम किसी भी साइज़ में फोल्ड कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग highlights कर सकते हैं। फेस पे बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं highlights करने के लिए या फिर इरेज करने के लिए। जैसे कि यहाँ पे गलती हो गई थी मुझसे, तो उसके बाद इसका यूज़ करके आप highlights कर सकते हैं, क्योंकि क्योंकि इसमें बिल्कुल भी डस्ट नहीं होता है, जो कि नॉर्मल इरेजर में होता है, वो हार्ड होते हैं तो उसमें डस्ट होता है, तो इससे काफ़ी अच्छे से इरेज कर सकते हैं। ड्राइंग करते वक्त पेपर ख़राब हो जाता है तो उसको भी इरेज कर सकते हैं काफ़ी अच्छे से। ये अपने अंदर ऑप्ट कर लेता है सारी ग्रेफाइट और चारकोल को। और फेस पे highlights करने के लिए तो यूज़ करते ही हैं, जो भी आपको वाइट वाइट एरियाज़ दिखते हैं। नेक्स्ट है tombow मोनो ज़ीरो इरेजर, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, हर आर्टिस्ट के पास ये होता है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और इसको यूज़ कर सकते हैं हम highlights करने के लिए। इस इरेजर का यूज़ हम कहीं भी कर सकते हैं, छोटे छोटे एरियाज़ में highlights करने के लिए, स्किन का टेक्सचर ड्रॉ करने के लिए या फिर डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर का ड्रॉ करने के लिए, क्योंकि टेक्सचर में वाइट वाइट एरियाज़ ज़रूर होते हैं, छोटे छोटे वाइट वाइट एरियाज़, उनको ऑप्ट करने के लिए हम इस इरेजर का यूज़ करते हैं। और स्पेशली हेयर में highlights करने के लिए, जो भी वाइट वाइट हेयर्स होते हैं जिनसे हेयर रियलिस्टिक लगते हैं, उनको ड्रॉ करने के लिए हम इस इरेजर का यूज़ करते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पतला है आगे से, तो काफ़ी अच्छे से ये पेंसिल की तरह ऑप्ट हो पाता है उसके किसी भी ग्रेफाइट या चारकोल के ऊपर से। इस तरह से मैं सभी ड्राइंग्स में हेयर में हाईलाइट करने के लिए इसी टूल का यूज़ करता हूँ, काफ़ी अच्छे से इरेज हो पाता है। और भी डिफरेंट डिफरेंट जगह पे आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि ये इनकी पगड़ी में मैंने जो भी highlights वगैरह दिख रहे हैं आपको, वहाँ पे इसी मेथड का यूज़ किया था। और एक मेथड और होता है कि आप जगह भी छोड़ सकते हो, वहाँ पे शेडिंग मत करो, वो ऑलरेडी वाइट ही लगेगा फिर तो। जैसे इस ड्राइंग में मैंने स्टार्टिंग में ही, जैसे कि आप आइज़ के नीचे देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने शेडिंग नहीं किया है, तो वहाँ पे आप शेडिंग मत करो, वहाँ पे आप छोड़ दो अगर highlights है तो। ऑब्वियसली अगर आप शेडिंग नहीं करोगे तो वो एरिया वाइट ही लगेगा और highlights ही लगेगा।
नेक्स्ट टूल है मेरे पास white gell pen, जो कि हम एक्सट्रीमली वाइट एरियाज़ को ऑप्ट करने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वाइट होता है तो इसका भी यूज़ हम कर सकते हैं। जैसे कि आप दिखाता हूँ मैं आपको, तो ये देखो काफ़ी ज़्यादा वाइट है ये। जैसे कि आइज़ में जो रिफ्लेक्शन होता है, जो भी वाइट वाइट होता है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इस तरह के छोटे छोटे एरियाज़ में जहाँ पे आपको बिल्कुल वाइट एरियाज़ को ऑप्ट करना हो, या फिर इस तरह का टेक्सचर ड्रॉ करना हो, जैसे कि इसके फेस में था, इसके फेस में काफ़ी पसीना टाइप में था, तो उसको ऑप्ट करने के लिए हम white gell pen का यूज़ कर सकते हैं। सो ये आपको देखना है कहाँ पे एक्सट्रीमली वाइट एरियाज़ है जहाँ पे आप इसका यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ आप जगह भी छोड़ सकते हो और इरेजर का यूज़ कर सकते हो, जिस तरह से मैं यहाँ पे tombow मोनो इरेजर का भी यूज़ कर रहा हूँ। इस ड्राइंग में भी मैंने बियर्ड के लिए यूज़ किया था, जो छोटे छोटे हेयर थे, छोटे छोटे जो भी वाइट वाइट हेयर थे, उसमें मैंने इसी जेल पेन का यूज़ किया था, जो हाइपर रियलिस्टिक वाली मैंने बनाई थी ये। तो इसमें देख लो जो भी डॉट डॉट से दिख रहे हैं आपको वाइट वाइट। मुस्टैचे में तो मैंने इंडेंटिंग टेक्निक का यूज़ किया था, जो कि मैं अभी आपको बताऊँगा। बट जो बाकी का पार्ट है, जो भी आपको वाइट वाइट दिख रहे हैं, वो सारा white gell pen ही है। तो इसी तरह से आप भी यूज़ कर सकते हैं, बस आपको एक्सपेरिमेंट करते रहना है, कहाँ पे यूज़ करना है वो आपको खुद ही चल जाएगा पता। जैसे कि मैंने आपको कहा एक्सट्रीमली वाइट एरियाज, जैसे कि ये ज्वेलरी है तो इसमें जो मोती से हैं तो उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट होता है, तो वहाँ पे भी मैंने यूज़ किया था, उससे भी काफ़ी शाइनी से लुक आता है और काफ़ी थ्री डी लग रहे हैं मोती से। तो इस तरह के चमकने वाली चीज़ जो भी ज्वेलरी वगैरह होते हैं, वहाँ पे भी हम white gell pen का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास battery eraser, जो कि इसके अंदर बैटरी डलती है और बटन दबाने पे ही अपने आप चलता है, हमको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ज़्यादा घिसना नहीं पड़ता इरेजर को। तो इसमें जो बटन है, बटन को अगर ऑन करोगे तो आगे वाला घूमेगा और काफ़ी फास्ट घूमता है ये। तो अपने आप जो भी अगर डार्क एरियाज़ होंगे, अगर आपको छोटे मोटे डॉट डॉट ड्रॉ करने हैं, तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं।
सो गाइस ऑनेस्टली बताऊँ तो मैं इस इरेजर का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करता हूँ। आपने मेरी ट्यूटोरियल्स देखे होंगे, मेरी अपने वीडियोस देखे होंगे, मैंने रियल टाइम वीडियोस, मैंने कभी भी आपको ये नहीं बताया कि इसको यूज़ करो, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। स्टार्टिंग में मैंने जब इसको बाय किया था, बाय तो कर लिया था, बट इसको मैंने यूज़ नहीं किया। स्टार्टिंग में किया था थोड़ा बहुत, मैंने आपको बताया भी था, बट मेरा अभी बिल्कुल भी यूज़ नहीं होता है, क्योंकि और काम मैं और इरेजर से कर लेता हूँ, जो भी highlights वगैरह हैं, tombow मोनो इरेजर से। ऐसा नहीं कि ये बिल्कुल भी काम का नहीं है, बहुत अच्छा इरेजर है और बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी का है, काफ़ी अच्छे से आप इससे डार्क एरियाज भी इरेज कर सकते हो। बट ये ओनली डिटेलिंग के लिए, अगर आप ज़्यादा डिटेलिंग वर्क करते हो, ज्वेलरी वगैरह ड्रॉ करते हो, वहाँ पे आपको डॉट डॉट लगाने होते हैं, तो वहाँ पे ये यूज़ होता है। अदरवाइज़ कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा आपको बाय करने की।
नेक्स्ट है अप्सरा की ग्लास मार्किंग पेंसिल, जो कि वाइट पेंसिल है, पाँच रुपये की मिल जाती है मार्केट में। तो ये वाइट पेंसिल है, काफ़ी आर्टिस्ट यूज़ करते हैं ब्लैक एरिया के ऊपर से वाइट पेंसिल का। इसको हम ग्रेफाइट और चारकोल दोनों के ऊपर से यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे से ये ऑप्ट हो जाती है, बिल्कुल वाइट वाइट।
बट आपने मेरी वीडियोस में देखा होगा, मैं आजकल इसका यूज़ बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। पहले करता था बट अब मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। और काफ़ी आर्टिस्ट हैं जो कि यूज़ करते हैं, ओनली इसका नहीं, और भी ऐसी ऐसी पेंसिल्स आती हैं जो कि वाइट होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट अच्छे अच्छे ब्रांड की होती हैं, जो कि हम ग्रेफाइट के ऊपर से या फिर चारकोल के ऊपर से यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि इस मेथड का हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, बट जितना अवॉइड करोगे उतना ही सही रहेगा। इसकी जगह आप इरेजर्स का यूज़ कर सकते हो, चारकोल के ऊपर से टोम्बो मोनो का इरेजर का यूज़ करके काफ़ी अच्छे से आप हाईलाइट कर सकते हो। अदरवाइज़ छोटे छोटे एरियाज कहीं आपने कहीं आपने वाइट हेयर्स को ऑप्ट करना है, कहीं आपने वाइट लाइंस को ऑप्ट करना है, तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। एक और टूल होता है Highlights करने के लिए इंडेंटिंग टेक्निक। इंडेंटिंग टूल्स आते हैं उसके डिफरेंट डिफरेंट, जो कि मेरे पास तो है नहीं, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं रहा हूँ। बाय the way आप कोई खाली पेन यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ, मैंने आपको वीडियो बनाई थी पर्टिकुलर, आपने देखी होगी, इसमें हम पेपर के टेक्सचर को बदल देते हैं और उसके ऊपर से जब शेडिंग करते हैं तो वो जो हमने टेक्सचर बदला होता है पेपर में डेप्थ आ जाती है, उसके ऊपर से शेडिंग होती नहीं है और उसके ऊपर से शेडिंग होती है तो वो वाइट वाइट दिखता है। तो मैंने इसको यूज़ किया था हाइपर रियलिस्टिक, जो भी मैंने ये ड्राइंग बनाई थी तो इसमें मैंने यूज़ किया था, जो कि आप देख सकते हैं। इंडेंटिंग टेक्निक भी काफ़ी अच्छी है, कोई भी टूल आप यूज़ कर सकते हैं, इसके टूल भी आते हैं, मेरे पास है नहीं इसलिए मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ। कोई भी खाली पेन हो या फिर डिफरेंट डिफरेंट टूल्स आप यूज़ कर सकते हैं, बस पेपर फटना नहीं चाहिए, पेपर के पेपर में डेप्थ ला दो और उसके बाद उसके ऊपर शेडिंग कर दो तो वाइट वाइट इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको हाइपर रियलिस्टिक बनाना है, जिस तरह से मैंने आपको दिखाया, मैंने मुस्टैचे बनाए थे और बियर्ड वगैरह भी बना सकते हैं आप, हेयर में बना सकते हैं। सो गाइस ये कुछ टूल्स हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं हाईलाइट के लिए। वैसे तो और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Erasers होते हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं, machenical eraser और भी डिफरेंट डिफरेंट Erasers जो कि मैंने आपको नहीं दिखाए, बट मैंने आपको कुछ पर्टिकुलर दिखाए हैं जो कि हम यूज़ करते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कौन से मस्ट हैविंग है जो कि आपके पास होने चाहिए। सबसे पहला टूल जो कि आपके पास होना चाहिए, जो कि मुझे लगता है अगर आप ग्रेफाइट या चारकोल में वर्क करते हैं, वो है टोम्बो मोनो Erasers, जो कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है। ये तो मस्ट हैविंग है, ये तो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, मेरी तो हर ड्राइंग में यूज़ होता है Highlights करने के लिए, तो ये तो बहुत ज़्यादा यूज़ आएगा आपके। अगर आपके पास नहीं है तो आपको बाय कर लेना चाहिए। नेक्स्ट है white gell pen, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है अगर आपको हाइपर रियलिस्टिक बनाने, रियलिस्टिक वर्क बनाने हैं, क्योंकि आइज़ वगैरह में कोई ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे जहाँ पे एक्सट्रीमली वाइट एरियाज होते हैं, छोटे छोटे एरियाज, तो उनको ऑप्ट करने के लिए white gell pen बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो ये भी ज़्यादा महंगा नहीं आता है, दस बीस रुपये का आ जाता है, तो इसको भी आप परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट है kneaded eraser, जो कि ये वाला होता है, ये भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है क्योंकि इसमें डस्ट नहीं होता है। तो अगर आपको फेस पे शेडिंग करनी है, अगर आप पोर्ट्रेट वगैरह बनाते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि फेस पे बिल्कुल यूनिफॉर्म मोशन में हमको शेडिंग चाहिए होती है, ब्लेंडिंग चाहिए होती है। तो अगर आपको वहाँ पे इरेज करना है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इससे काफ़ी अच्छे से आप Highlights भी कर सकते हैं, जिस तरह से मैंने आपको दिखाया। नेक्स्ट है kneaded eraser, जो कि यह है, जिसको हम किसी भी साइज़ में फोल्ड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको दिखाया। काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल इरेजर है ये अगर आप पोर्ट्रेट वगैरह बनाते हैं, क्योंकि फेस पे जो यूनिफॉर्म मोशन में शेडिंग चाहिए होती है, जो Highlights वगैरह हैं वो काफ़ी अच्छे से होनी चाहिए। तो अगर आप किसी टफ इरेजर का यूज़ करोगे तो वो पेपर डैमेज हो सकता है और शेडिंग भी ख़राब हो सकती है। तो ये काफ़ी सॉफ्ट इरेजर है, ऊपर से ऊपर से इरेज कर देगा। तो ये भी आपके पास होना चाहिए अगर आप ग्रेफाइट या चारकोल में पोर्ट्रेट वगैरह बनाते हैं तो। सो गाइस बस यही तीन टूल्स हैं जो कि मुझे लगता है कि आपके पास होने चाहिए। एक तो है white gell pen, एक है टोम्बो मोनो इरेजर और एक है kneaded eraser. तो ये तीन टूल्स तो आई थिंक मस्ट है अगर आप रियलिस्टिक बनाते हैं तो, अगर आप रियलिस्टिक बनाना चाहते हैं तो। अदरवाइज अगर प्रैक्टिस करते हैं, रफली ड्रॉ करते हैं, ज़्यादा ब्लेंड नहीं करते हैं तो तो आपको नहीं चाहिए, तो, तो आप ओनली रेगुलर इरेजर से भी कर सकते हैं। रेगुलर इरेजर तो होना ही चाहिए आपके पास। बट अगर आप रियलिस्टिक पे जाते हैं, अगर आपको अच्छे से बिल्कुल हाइपर रियलिस्टिक जैसा बनाना है तो ये तीन तो आई थिंक मस्ट हैविंग है। तो ये अगर आपके पास नहीं है तो आपको परचेज कर लेनी चाहिए। अदरवाइज जो battery eraser है, pencil eraser है, वो सारे सेम ही काम करते हैं। Mechanical eraser हो गया, वो मुझे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं लगा। मैं सबसे ज़्यादा यूज़ tombow मोनो इरेजर का यूज़ करता हूँ और kneaded eraser का यूज़ करता हूँ। सो गाइज आई होप आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा हाईलाइटिंग टूल्स से रिलेटेड, हाईलाइट से रिलेटेड। मैंने ट्राई किया आपको अच्छे से समझाने की, पुरानी पुरानी ड्राइंग्स में से मुश्किल से एडिटिंग करके। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। वैसे पर्टिकुलर मैंने वीडियोस बना रखी है किस तरह से मतलब यूज़ कर सकते हैं हम डिफरेंट डिफरेंट टूल्स को अच्छे से। तो अगर आपने अच्छे से डेप्थ में देखनी है किस तरह से कहाँ पे कौन सा किस तरह से यूज़ करना है, पर्टिकुलर वीडियो जैसे नीड इरेजर उस पर मैंने अच्छे से वीडियो बना रखी है, white gell pen पर मैंने वीडियो बना रखी है और tombow मोनो इरेजर पर भी मैंने वीडियो रखी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर आपने देखनी है तो। तो I hope you enjoyed this video. If you enjoyed this video hit the like button and do subscribe to my channel. We'll see you in my next video. तब तक do practice, do improve, take care and thank you so much for watching.